Hello everyone, welcome to my YouTube channel. In this video we start brain teasers of chapter number 8 Basic Geometrical Concepts of class 6th. And question number 1, tick the correct answer. कि ये जो आपको क्वेश्चन दिए हुए हैं उसमें चार ऑप्शन हैं आपके पास और आपको उनमें से देख के बताना है कि कौन सा करेक्ट आंसर है। तो सबसे पहले हमारे पास a dash extends endlessly in all directions. ऐसा क्या है जिसको आप हर डायरेक्शन में जितना चाहो उतना इंक्रीज कर सकते हो, ठीक है। अब पहले मैं आपको सारी चीज़ें यहाँ बता देती हूँ कि line क्या होती है। line क्या है, एक स्ट्रेट पाथ होता है जिसको बोथ डायरेक्शन में दोनों तरफ जितना चाहे उतना बढ़ा सकते हैं। मैंने यहाँ पर भी बना के दिखाया आपको, इसको दोनों डायरेक्शंस में, ठीक है, जहाँ पर भी आपने बना रखा है, ठीक है। अगर आप इसको, ये लेफ्ट और राइट दिख रहा है, अगर आप इसको ऐसे कर दोगे तो ये अप एंड डाउन हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से ये line का होता है। ray में, ray में तो ऑप्शन ही नहीं है। इन ओ, यहाँ पे इन्होंने क्या एक्सटेंड, एक्सटेंड करना है, ठीक है, ये बढ़ रही है, एक तरफ से एक्सटेंड कर सकते हैं हम इसको, इसको और आगे, क्योंकि एक तरफ एरो है, जितना चाहे उतना बढ़ा सकते हैं, ठीक है। इसमें भी कुछ ऑप्शन आई है हमारे पास कि इसको एक्सटेंड किया जा सकता है, line को भी एक्सटेंड किया जा सकता है। लेकिन अभी आप यहाँ ये एक चीज़ देखिए, एक्सटेंड तो है, उसके साथ एक वर्ड यहाँ पर लिखा हुआ है एंडलेसली इन ऑल डायरेक्शन, सभी डायरेक्शंस में, ठीक है। अब आप line देखोगे तो ये दो ही डायरेक्शन में बढ़ती है, ray आप देखोगे तो ये सिर्फ एक ही डायरेक्शन में जाएगी, मीन्स ray एक डायरेक्शन में है, line दो डायरेक्शन में है। लेकिन और लाइन सेगमेंट तो देखो, लाइन सेगमेंट तो आपका इंक्रीज हो ही नहीं सकता, उसको तो एक्सटेंड कर ही नहीं सकते क्योंकि उसमें तो दोनों तरफ क्या होते हैं, एंड point होते हैं, ठीक है, line सेगमेंट में। तो हमारे पास बचता है प्लेन। अब आप ये देखिए, मैंने आपको प्लेन का बताया था कि प्लेन क्या चीज़ होती है। आप देखिए जैसे ये पेज है, ठीक है, ये क्या है, इसका एक फ्लैट सरफेस है। अगर आप चाहो, मीन्स ये तो हमने बहुत छोटा पेपर लिया है, हम इसी जैसे एक बहुत बड़ा पेपर, मीन्स उसको आगे तक बढ़ाते जाओ, आगे बढ़ाते जाओ, ठीक है, वो एक फ्लैट सरफेस होगा, लेकिन उसमें क्या होता है, उसको जितना आप जिस हर एक ऊपर नीचे लेफ्ट राइट कहीं पर भी डायरेक्शन में उसको क्या है एक्सटेंड कर सकते हो, बढ़ा सकते हो। ये है मेरे पास, मैंने इसमें एक और साइड में पेपर लगा दिया, एक ऊपर पेपर लगा दूँ, मीन्स एक फ्लैट सरफेस हम जितना चाहें बढ़ाते जाएं, तो ऑल डायरेक्शंस में क्या बढ़ेगा आपका प्लेन, ठीक है। तो आप a dash extends endlessly in all direction, तो यहाँ पर क्या आ जाएगा आपका a plane, a plane extends endlessly in all directions. Next question, which of the following is different from others. अब आपको यहाँ कुछ ये दिए हुए हैं, आपको इनमें से आपको बताना है कि डिफरेंट कौन सा है। अब आप यहाँ देखिए बॉल है, orange, globe, sticker. अब आप यहाँ पर देखिए कि इनमें से क्या चीज़ अलग है। अब आप देखें, मेरे पास है नहीं, अदरवाइज तो मैं आपको यहाँ दिखाती। बॉल कैसी होती है, ऐसे इस ऐसे राउंड होगी, ठीक है। उसमें क्या ऐसे क्या होगा, उसका सरफेस कैसा होगा, आपको मैंने पहले भी बताया था कि जो हमारी बॉल है, ऑरेंज है, ग्लोब है, उनका सरफेस कैसा होता है, राउंड सरफेस, उनका कर्व्ड सरफेस होता है। देखिए इसमें क्या है, बॉल, ऑरेंज, ग्लोब। अब मेरे पास बॉल नहीं है, लेकिन मैं आपको एक बार कर्व्ड सरफेस का एग्जांपल बता देती हूँ क्या है। जैसे एक बॉक्स है, अगर आप ऐसे, ऐसे है, अगर आप इस पे ऐसे हाथ ऐसे लेके जाओगे तो ये क्या है, ऐसे रोटेट और राउंड हो जाता है, ठीक है। लेकिन जैसे आप ये तो कैसा होगा, जब आप ऐसे गोल घूम जाओगे, एक सीधी, देखिए जैसे आप, आप ये मैंने ऐसे सीधा रखा, आपकी डायरेक्शन ये है, आप, आपको सीधा जाना था, ठीक है। जैसे मैं आपको पेन से दिखाती हूँ, आपको कहाँ जाना था, सीधा जाना था, लेकिन जो इसका ये सरफेस है, आप कैसे जा रहे हो, आप उसमें डायरेक्शन आपकी क्या हो रही है, चेंज हो रही है, ठीक है। तो ये कौन सा होता है आपका, कर्व्ड सरफेस होता है, ठीक है। अब आप ये देखिए, लेकिन प्ले, फ्लैट, प्लेन सरफेस क्या होता है, जैसे कि <clears throat> एक डायरी है, ये बिल्कुल प्लेन है, ठीक है, फ्लैट है इसका सरफेस, तो ये कैसा होगा, प्लेन सरफेस होगा। अब आप यहाँ से देखिए, बॉल, ऑरेंज और ग्लोब, इसमें आपने देखा होगा ये आपके तीनों कैसे हैं, कर्व्ड सरफेस के एग्जांपल है, मीन्स जो ऐसे गोल घूम जाते हैं। और स्टिकर है, स्टिकर क्या है, आप जैसे आपने कोई स्टिकर लिया, आपने यहाँ चिपकाया, ठीक है, आप कोई स्टिकर है आप उसको चिपकाओगे तो वो क्या होगा, एक फ्लैट सरफेस का एग्जाम्पल होगा। तो आपका इनमें से कौन सा अलग है, स्टिकर अलग है, ठीक है। सी है, सी पार्ट है, three or more lines passing through the same point are called. <clears throat> Three or more lines, तीन या तीन से ज़्यादा, ठीक है, three or more lines passing through the same point are called. अब इसको हम क्या कहेंगे कि तीन या तीन से ज़्यादा लाइनें जब आपकी सेम point में से पास हों तो हम उसको क्या कहेंगे। अब आप यहाँ देखिए, <clears throat> मैं आपको दिखा रही हूँ, मैंने जब आपको concurrent lines पढ़ाई थी तो मैंने आपको बोला था थ्री और मोर लाइंस, ठीक है। जब आपकी तीन या तीन से ज़्यादा लाइनें एक ही सिंगल point में से पास करती हैं तो हमें उन कौन सी line बोलेंगे, concurrent lines, ठीक है। तो अब आपका यहाँ क्या आना चाहिए, three or more lines passing through the same point are called concurrent lines, ठीक है। तो इसमें हमारा क्या हो जाएगा, concurrent lines, फर्स्ट ऑप्शन हमारा आंसर बनेगा। इंटरसेक्टिंग नहीं होगा क्योंकि इंटरसेक्टिंग में आपकी कितनी लाइंस होती हैं, इंटरसेक्टिंग में आपके पास होती हैं दो लाइंस आती हैं, ठीक है। तो इंटरसेक्टिंग में दो आएँगी और पैरेलल में एक बार मैं आपको दिखा देती हूँ।
इंटरसेक्टिंग में दो लाइंस होती हैं, ठीक है, और पैरेलल में भी दो ही होती है, लेकिन हमें तो यहाँ लाइंस पैरेलल में ज़्यादा भी आ जाएंगी, थ्री लाइंस भी हो सकती हैं, लेकिन वो कभी कट नहीं करती, ठीक है। इन्होंने क्या बोला है, थ्री और more lines passing through the same point are called. वो तो सेम point में से पास करेंगी, लेकिन पैरेलल में ऐसा नहीं होता, क्योंकि आप देखिए parallel lines तो कभी एक ही point में से जाती ही नहीं, वो तो कभी कट ही नहीं करती। मीन्स हमारा इंटरसेक्टिंग भी ये भी ऑप्शन नहीं हो सकता, पैरेलल भी नहीं हो सकता। परपेंडिकुलर लाइंस आपने शायद इससे पहले नहीं देखा होगा, परपेंडिकुलर लाइंस मैं आपको बना के दिखा देती हूँ। <clears throat> परपेंडिकुलर लाइंस कैसी होती हैं, ठीक है, ऐसे वो कट करेंगी। पहले तो हमारे पास है कि वो एक दूसरे को कट करनी चाहिए, और परपेंडिकुलर का मीनिंग क्या होता है, परपेंडिकुलर नाम से ही हमें पता उसका कि ये जो हो, जहाँ कट करेंगी वहाँ पर हमेशा 90 डिग्री का एंगल बनाएंगी, यहाँ पर भी, यहाँ पर भी, यहाँ पर भी और यहाँ पर भी, ठीक है। ये कैसी होती है, परपेंडिकुलर। तो परपेंडिकुलर में भी सिर्फ दो ही लाइंस आई हैं हमारे पास, ठीक है। तो मीन्स हमारा आंसर क्या हो जाएगा इसमें, इसमें हमारा आंसर हो जाएगा फर्स्ट ऑप्शन concurrent lines. इसमें ज़्यादा सोचने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि अगर आपने कंकरेंट लाइन की डेफिनेशन पढ़ी होगी तो उसमें था ही यही, three or more lines passing through the same point are called concurrent lines. D part, the opposite sides of a classroom black board represent dash line segments. ये कौन सा आपका लाइन सेगमेंट आपका प्रेजेंट करते हैं। अब मैं आपको एक ये दिखा रही हूँ, opposite sides of a classroom, ठीक है, opposite side of classroom black board है, ठीक है। अभी ब्लैक बोर्ड तो हमारे पास नहीं है, तो मैं आपको थोड़ा ऐसे दिखा रही हूँ जैसे ये एक डायरी है, ठीक है, ये एक डायरी है। आपका बोर्ड भी कुछ इस टाइप से ही होता है, आप यहाँ डेट वगैरह मेंशन करते हो। अब आपको इसमें बोला गया कि इसकी अपोजिट साइड्स मीन्स अगर आप ऊपर वाली लोगे और नीचे वाली लोगे, ठीक है। अब आप यहाँ देखिए, मैं आपको दो पेन की हेल्प से आपको दिखा रही हूँ, ठीक है। ये एक ऊपर ये वाली जो इसकी साइड है इस पर मैंने ये रखा, ये वाली जो इसकी साइड है इस पर मैंने ये पेन रखा। अगर हम इनको बढ़ा दें, मैं इधर बढ़ाती चली जाऊँ, ये कभी नहीं मिलेंगी। मैं इनको ऐसे इधर, ये थोड़ा रेलवे ट्रैक जैसा नहीं लग रहा है आपको, रेलवे ट्रैक में जैसे ऐसी ट्रेन इन पर चलती है, तो रेलवे ट्रैक जैसी जो लाइनें होती हैं वो हमारी कौन सी होती हैं, parallel lines, ठीक है। तो इसका आंसर कौन सा आना चाहिए, the opposite sides of a classroom black board represent dash line segments parallel, ठीक है। कौन सा लाइन सेगमेंट शो करती है ये, parallel line segment. अब यहाँ पर इन्होंने ये वर्ड सेगमेंट क्यों यूज किया है, वो खाली यहाँ ये भी लिख सकता था the opposite side of classroom black board represent dash lines भी तो लिख सकता था, उसने सेगमेंट क्यों लिखा है। आप ये देखिए, जो आपका ब्लैक बोर्ड होता है ये यहाँ स्टॉप है, ठीक है, वो आगे नहीं बढ़ रहा है, ठीक है। जो चीज़ दोनों तरफ से स्टॉप हो जाए, उसमें इधर भी एक point हो इधर भी हो, उसको हम यहाँ पर क्या बोलते हैं, line segment, ठीक है। ये वाली और ये वाली लाइन पैरेलल है, और किसी को कोई डाउट ना हो ये दोनों भी पैरेलल हैं, ऊपर नीचे ले जाओ, ठीक है। तो इसमें हमारा आंसर क्या बनेगा, पैरेलल। इसमें ई पार्ट है, dash line can pass through one given point, ठीक है। Dash line, dash line can pass through one given point, only one, only two, only three और मैनी। अब इसको आपको थोड़ा सोचना पड़ेगा। आप यहाँ देखिए, dash line can pass through one given point. मैं आपको रफ पेज पर आपको करके दिखा रही हूँ एक बार कि जैसे मान लीजिए आपको ये एक आपको ऐसे point दिया हुआ है, जैसे मान लीजिए यहाँ पर point ए, अब वो कह रहा है कि इस point में से आप कितनी लाइंस पास कर सकते हो, ठीक है। अब मैंने यहाँ पर ये ऐसे पास किया, ये एक लाइन पास हो गई है, ठीक है, ऐसे ये दूसरी लाइन पास हो गई है, ऐसे ये तीसरी लाइन पास हो गई है, और ये आप जितनी चाहो उतनी लाइंस इसमें से पास कर सकते हो, ठीक है। तो आपका इसका आंसर क्या आना चाहिए, dash line can pass through one given point. एक अगर आपका point दिया हुआ है, आप उसमें से कितनी लाइंस आप पास कर सकते हो, तो इसका आंसर क्या आना चाहिए, मैनी। ई पार्ट हो गया यहाँ पर, ठीक है। अब इस नेक्स्ट है इसी का क्वेश्चन नंबर वन का कैपिटल बी पार्ट। इसमें जो भी, जब भी आपकी brain teasers होती है उसमें आपका क्वेश्चन वन में कैपिटल ए और कैपिटल बी पार्ट होते हैं, ठीक है। तो अब हम इसका कर रहे हैं कैपिटल बी पार्ट। अब है A part, answer the following questions, give two examples of object having curved surface, ठीक है। अभी अभी हमने क्वेश्चन अभी ऐसा करके ही आए हैं हम कि कर्व्ड सरफेस का आपको एग्जाम्पल देना है, तो मैं आपको वहीं से ही बता देती हूँ। यहीं पर हमने किया था बॉल, ऑरेंज एंड ग्लोब। आपके पास थ्री हैं, आप इनमें से कोई से दो लिख दो, या फिर इसके अलावा भी आप अपने इधर आसपास से कहीं पर देख कर भी लिख सकते हो, ठीक है। Give two example of object having curved surface, तो हम इसमें लिख लेंगे बॉल, बॉल, ग्लोब, ठीक है। इन्होंने एक और क्या दिया था यहाँ पर, ऑरेंज।
Okay, next, 4 points A B C and D lie on a same line L. What are these points called? अब आप यहाँ देखिए 4 पॉइंट्स है ए बी सी डी, ठीक है। पहले तो हमें पता चलेगा कि कितने हैं, 4 पॉइंट है। Lie on a same line L, एक कोई line है जिसका नेम है एल, उसके ऊपर ही ये लाई। तो हम यहाँ पर बना लेते हैं। सबसे पहले हम यहाँ पर एक line बना लेंगे, ठीक है। मैंने यहाँ एक line बना दी है, ठीक है। अब इसमें क्या है, 4 point A B C and D, तो मैंने यहाँ पर ये डॉट, इसका नेम है A B C and D, ठीक है। आप पहले देखिए, मैच करके देखिए कि आपकी स्टेटमेंट आपकी है जो वो मैच हो रही है या नहीं। अब यहाँ ये इनने यही बोला है 4 points A B C D lie on a same line L, इस line का नेम हम रख देते हैं एल, ठीक है। एल इसका नेम है और इसी line के ऊपर 4 point है A B C and D. ये जो डॉट होता है इस डॉट का नेम है ए, इस डॉट का नेम है बी, ठीक है, इस point का name. What are these points called. अब आप ये देखो कि आपने किया था कि अगर कुछ पॉइंट्स हैं, यहाँ देखिए मैं आपको दिखा देती हूँ, अगर 3 point या 3 से ज़्यादा point, कंडीशन क्या है, 3 और मोर point, 2 नहीं ले सकते, 3 या 3 से ज़्यादा point जब एक ही line पर आ जाते हैं तो उन पॉइंट्स को क्या कहते हैं, collinear points, ठीक है। क्या कहेंगे, collinear points. तो हमारा इसका जो, जो बी पार्ट है इसका हमारा आंसर क्या बन जाएगा, collinear points, collinear points. Okay, next C part, can you draw a line on the surface of a sphere completely lying on it. अब आपको क्या है, आ, क्या दिया हुआ है, can you draw a line on the surface of a sphere completely lying on it. अब आप यहाँ देखिए कि आपको क्या दिया हुआ है, एक स्फीयर दिया हुआ है। तो अब इसके अगर हमें क्वेश्चन करना है तो हमारे पास क्या होना चाहिए, एक स्फीयर, स्फीयर मीन्स बॉल, ठीक है, बॉल को ही हम स्फीयर बोलते हैं। अभी मेरे पास बॉल नहीं है लेकिन फिर भी मैं आपको एक्सप्लेन करने की कोशिश करूंगी। आपकी बॉल होती है ऐसे राउंड होती है, ठीक है, जैसे ये ऐसे राउंड हो गया। अब मैं उसकी जगह क्या ले लेती हूँ, आप ये देखिए यहाँ से ये जो चीज़ है ये भी कैसा सरफेस है, कर्व्ड सरफेस है। आप इसको मत देखना क्योंकि मेरे पास अभी है नहीं तो मेरे को आपको इससे एक्सप्लेन करना पड़ रहा है। मीन्स आपको क्या चाहिए, एक स्फीयर चाहिए, ठीक है। जैसे मान लीजिए कि ये जैसे बॉल में भी ऐसे ऐसे राउंड ऐसे घूम जाते हैं ना, तो इस पे भी यहाँ क्या है घूम जाएंगे। अब आप यहाँ देखिए इन्होंने क्या कहा है, can you draw a line on the surface of a sphere. अब आपको उसके सरफेस पर क्या करना है, line ऐसे ड्रॉ करनी है, ठीक है। अब आप देखोगे, चलो मैं इस पर line ड्रॉ करने की कोशिश भी करूं, लेकिन आपको पहले अगर आपको line की डेफिनेशन आती है, ठीक है। अगर आपको line की डेफिनेशन आती है तो आप वहाँ से देखिए line की डेफिनेशन ही क्या है। A line is a straight path, ठीक है, वो तो एक सीधा स्ट्रेट पाथ है, मीन्स जैसे एक ये सीधी सड़क है, बिल्कुल सीधा जा रहा है, ठीक है, और इसकी which extends endlessly in both direction, और जिस में जा रहा है वो बोथ डायरेक्शंस में आपका क्या है, ऊपर लेकर जाना चाहो नीचे लेकर जाना चाहो तो वो जा सकता है, ठीक है। अब आप मुझे ये बताएँ तो आप क्या ये एक स्ट्रेट पाथ है? स्ट्रेट होता है सीधा, लेकिन ये तो आपका क्या हो रहा है, आपका जैसे जैसे आपका ये सरफेस ये रोटेट कर रहा है, आपकी तो जो line है वो भी क्या हो रही है, रोटेट कर रही है, ठीक है। तो मीन्स ये तो line है ही नहीं, ठीक है, line तो एक स्ट्रेट पाथ होता है। तो मीन्स हमारा यहाँ से क्या आ जाना चाहिए इस क्वेश्चन का आंसर, कैन यू ड्रॉ, या तो इसका आंसर यस में आएगा या फिर नो में, क्योंकि वो पूछ रहा है कैन यू ड्रॉ, क्या आप ड्रॉ कर सकते हैं, तो या तो ड्रॉ कर सकते होंगे या फिर नहीं कर सकते होंगे। Can you draw a line on the surface of a sphere completely lying on it. अब ये जो मैंने ये ड्रॉ किया है ये आपकी line नहीं है, अगर कोई बच्चा इसको line कहेगा तो वो गलत कह रहा है। line क्या होती है, एक स्ट्रेट पाथ होता है, बिल्कुल एक सीधा पाथ होता है। जैसे आप यहाँ देखें, ठीक है, ये एक स्ट्रेट पाथ है, ये आपका मुड़ नहीं रहा है, इसकी डायरेक्शन क्या है, ये एक ही डायरेक्शन में जा रहा है, ठीक है। लेकिन जब आप कर्व सरफेस पर आप देखोगे तो जैसे ये पेन है, ऐसे जाते जाते आपका ऐसे वो डायरेक्शन ही चेंज हो रही है उसकी, ठीक है। तो अब आप इसमें क्या कहोगे, तो इसका आंसर क्या आ जाएगा आपका, इसका आंसर आएगा नो, हम ऐसा नहीं कर सकते हैं। आप इसकी जगह बॉल ले, बॉल ले ले, मेरे पास बॉल नहीं है तो मैं, मेरे को इससे कराना पड़ रहा है। Give an example each of the parallel and intersecting line segment from your environment. आपको अपने आसपास अपने एनवायरनमेंट में से देख के आपको एग्जाम्पल्स देने हैं। किस किस के देने हैं आपको, वन एग्जाम्पल, एक तो आपको parallel lines का देना है, ठीक है, और एक आपको किसका देना है, intersecting lines का, ठीक है। अब आप यहाँ से दिए, पहले मैं आपको parallel lines का दे देती हूँ, मैंने आपको पहले भी आपको दिखाया था। तो इसमें सबसे पहले मैं आपको पैरेलल का बता रही हूँ। तो इसके लिए मैंने आपको बेस्ट एग्जाम्पल बताया था। आप एनवायरनमेंट में क्या देखते हो सबसे, अब आप स्टूडेंट है तो आप क्या देखते हो, मोस्ट ऑफ टाइम आपकी नोटबुक आपके सामने होती है, तो आप नोटबुक में देखिएगा ये जो आपको ये दिख रही हैं लाइंस, अगर आप इनको इंक्रीज करते चले जाएंगे तो वो लाइंस बन जाएंगी, ठीक है। और आप ये देखिए ये कहीं पर भी एक दूसरे के साथ मीट नहीं हो रही हैं, इसकी वो एक ही डायरेक्शन में ऐसे आगे आगे बढ़ते जा रहे हैं, ठीक है। और डिस्टेंस आप देखेंगे दो लाइंस के बीच का डिस्टेंस आपका क्या आ रहा है, सेम आ रहा है। तो इसका सबसे बेस्ट एग्जाम्पल क्या होगा, लाइंस ऑफ नोटबुक या फिर लाइंस ऑफ कॉपी, ठीक है। तो सबसे पहले हम लिखेंगे, ये हम पहले लिखते हैं parallel lines का, parallel lines का आपको मैं पहले बता रही हूँ। तो इसमें इसका एग्जाम्पल क्या आएगा, लाइंस ऑफ नोटबुक, lines of copy या फिर notebook. Next is intersecting lines, intersecting, intersecting lines. तो इसमें हमारा क्या आ जाएगा, इसमें हम बोर्ड का ही एग्जांपल ले लेते हैं जो मैंने आपको, हाँ, मैंने डायरी से बोर्ड बना के आपको दिखाया था, ठीक है। मान लीजिए आपका ब्लैक बोर्ड है या आपके मे बी शायद ग्रीन बोर्ड हो आपके स्कूल में, ठीक है। अब आप यहाँ से देखिए, अगर आप इसकी एक ये वाली साइड लेते हो जो आपके लेफ्ट में है, ठीक है, और एक आप ये जो नीचे वाली है ये ले लेते हो, ठीक है, ये वाली। अब आप मुझे ये बताइए, अगर मैं इसको नीचे लेकर आऊँ और इसको नीचे यहाँ लेकर आऊँ, ये दोनों एक दूसरे के साथ कट कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं? यहाँ पर इस point पे आके देखो, ये यहाँ से ऐसे नीचे है और ये इधर, यहाँ आकर ये कट गए हैं, देखो ऐसे मिल रहे हैं यहाँ पर, ठीक है। तो ये ये किसका एग्जाम्पल हो जाएगा, इंटरसेक्टिंग का। इंटरसेक्टिंग वो लाइंस होती हैं जो एक दूसरे को कट कर देती हैं, ठीक है। तो इसमें क्या आएगा, adjacent sides of black board. Adjacent का मीनिंग होता है जो एक दूसरे के साथ जुड़ा हुआ हो, ठीक है। अब आप ये देखिएगा, ये और ये किस point पर आके ये जुड़े हुए हैं, ये इस point पर, यहाँ पर, यहाँ पर आपके इस point पर जुड़े हुए हैं, ठीक है। तो जो जुड़ी हुई एक point पर जो चीज़ें जुड़ी होती हैं उसको हम बोलते हैं एडजेसेंट, ठीक है। Adjacent, adjacent sides of black board. Black board लिखना है ब्लैक बोर्ड लिखो, ग्रीन बोर्ड लिखना है ग्रीन बोर्ड लिखो, ठीक है। ये आपका क्लियर हो गया है। अब इसमें इसका ई पार्ट है, लास्ट पार्ट है ये इसका। If two lines M and N cut at a point X, what is the point X called? अगर अब आप, उन्होंने आपको क्या बोला, two lines L and M, ठीक है, आपको दो लाइनें लेनी है एल और एम। तो मैंने यहाँ पर आपकी दो लाइंस ड्रॉ कर दी हैं। line जब भी ड्रॉ करनी है तो आप पेंसिल का ही यूज़ करें। Two lines M and N, तो इस वाली line का नेम मैंने रख दिया है एम और इस वाली line का मैंने नेम रख दिया है N. Cut at a point X, ये जो इस जिस point पर कट कर रही है उसका नेम क्या है, X. What is this point X called? तो इस point एक्स है इसको क्या कहते हैं, ये कौन सी line है, intersecting lines. तो ये कौन सा point होगा, point of intersection, point of intersection, okay. तो अब यहाँ पर आपका ये क्वेश्चन नंबर वन कंप्लीट हो गया। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो आप वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को subscribe करें और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर ज़रूर करें। अगर किसी को कहीं पर भी किसी क्वेश्चन में प्रॉब्लम है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। Thank you so much.